इस समय हम पहुंचे हैं जन पत में और आपके यह शॉवार्ट पड़ती है और आप देख सकते हैं कि अगर बात करें तो प्रेरणा के लिए इनसे बहतर कोई नहीं हो सकता वह आप देख सकते हैं अभी भी इनके हाथ में कुछ सगन के आप लिफाफे देख रहे होंगे और इनकी उमर के बारे में जब आपको पता चलेगा तो आप काफी हैरान हो जाएंगे क्योंकि आज के समय में यूथ की अगर बात की जाए तो यूथ स्पेशली जो है वो नसे की तरफ जा रहा है और क्वाम करने से काफी जो है वो पीछे हटते हैं अंकल से जरूर बाचीत करेंगे अंकल उमर कितनी है आपकी और नाम क्या है मेरा नाम कुलदीप सिंग है मेरी उमर 75 प्लस है तो आप इतनी उमर में भी मैं देख रहा हूँ हाथ आपके कांप रहे हैं तो जो सगन के लिफापी आप यहां पर बेच रहे हैं कारण क्या है कारण यह है जी मेरी डिड़ की अड़ी खराब हो गई है डाक्टरों ने कह दिया है कि वे कोई चलता फिरता काम कर लो कुछ कमाई कर लेते हैं और मैं यहां पर लोगों को घुटने के दर्द का तेल फ्री सेवा करता हूँ पहले क्या करते थे पहले मैं फैशन डिजाइनर था लेडिस का अच्छा तो देख लिजे दोस्तों हिम्मत को हम सलाम करते हैं इनकी और जैसे इनों ने बताया कि यह पहले फैशन डिजाइनर थे और अब जबकि इनके रीड की हड़ी में प्रोब्लम आ गई तो इसके बाद डोक्टर ने बोला कि काम चलने फिरने का आप काम करें और आप देख सकते हैं हाथ जरूर यहां पर आप देख सकते हैं कांप रहे हैं और और सगन के लिफाफे की अगर बात करें अंकल हमें भी देदी जिए एक लिफाफा हम इनसे ले भी लेते हैं क्या कहना चाहेंगे अगर हम लोकल मार्केट लेते हैं एक पंदरा सोला रुपे का यह पंदरा रुपे का देखा और के भी बता दीजी और कि पचास रुपे का है इस्के वाला यह सत्तर रुपे के पकचीस है यह 80 रुपे के पांच रुपे कम से कम मार्किट में इसकी एक की वल्ली होती है बस अपनी अपनी होगा है मुझे कोई पैसा की इतनी पैसा है नहीं कि जो मैं यादा पैसा हूं बेच हूँ अगर बात करें प्रेज़ना स्तुरूत जो है आप बन सकते हैं क्योंकि इतनी उमर में भी आप काम क करते हैं ऐसी बात नहीं यह है कि मैं मजबूरी में नहीं कर रहा कुछ लोग मजबूरी में करते हैं तो दूसरे आप जैसे भाईयों से मेल मुलाकात हो जाती है अब यहाँ पर सभी मेरा इतना इज्जत करते हैं अससे हाँ अच्छा तेल भी दिखा दें एक बार जो आप सुबही सुबह पढ़ जाता है अब देखो जिम्हाइक चतर साल की वरका हूँ आथ पैर चलते हैं तो फ्रीमें देते हैं उसको फ्रीमें सेवा करते हैं ताकि जैसे आप फिट रहने का परियास कर रहे हैं और भी फिट रहने चाहिए और आदमी को फिट रहना चाहिए हम तो कहते हैं कि पिश्वर सबको फिट रखें यूथ को क्या मैस्जिज देंगे यूथ को मैस्जिज देंगे कि यह नशे पतों से दूर रहें यह जो आज कल चिक्टे का रिवाद चल पड़ा है यह तो बिलकुल ही जहर क्या है यह इसको आनियाना चाहिए और दूसरे बाक अशा मैस्जिज यहां पर अंकल की तरफ से दिया गया है आप सभी से अपील भी करूंगा कि इस ख़बर को आप शेयर भी करें ताकि जादा से जादा लोग जो हैं इससे प्रेरणा ले सकें दीजी आप पैसे लीजी इसके खुला भी दे देतें आपको तो आप सभी से मैं करें यूथ की तो यूथ जिस तरफ जा रहा है वो बताने की जरूरत नहीं है और सबसे बड़ी चीज है कि इस उमर में भी अंकल काम कर रहे हैं और काम पैसे कमाने के लिए नहीं बल्कि फिट रहने के लिए कर रहे हैं अपनील आप सभी से किस ख़बर को शेयर जरूर करे यो झाल झाल झाल